है। एक एक क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है करंट वाले। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है कि भारतमाला प्रोजेक्ट के संबंध में असत्य कथन का चयन कीजिए। सबसे पहली बात आपके सामने, पहला ही क्वेश्चन आप देखेंगे तो आपको एग्जामिनर ने पूछ रखा है कि भारतमाला जो प्रोजेक्ट है उसका संबंध किससे है, बताइए। आप में से कौन कमेंट करके बताएगा कि भारतमाला जो प्रोजेक्ट है इसका संबंध किससे है, क्योंकि पुराने पेपर उठाकर आप देखेंगे तो ये क्वेश्चन पूछ रखा है आपको, बताइए। और यहां पर क्वेश्चन भी यही है कि भारतमाला जो भी प्रोजेक्ट है उसके संबंध में असत्य कथन का चयन कीजिए। तो ऑप्शन नंबर ए क्या कह रहा है? ऑप्शन नंबर ए ये कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर की गुणवत्ता वाली सड़कों के निर्माण हेतु विभिन्न राज्यों में चल रहे प्रोजेक्ट में राजस्थान का क्या है, प्रथम स्थान। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत अंतर्राष्ट्रीय स्तर की गुणवत्ता वाली सड़कों के निर्माण हेतु विभिन्न राज्यों में चल रहे प्रोजेक्ट में राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है, याद रखिएगा प्रथम स्थान। Very very important. दूसरी बात क्या है कि राजस्थान से कुल छह एक्सप्रेसवे युक्त प्रोजेक्ट के तहत संचालित है। आप कहेंगे ये भी सही है। दोनों बातें दोनों ही बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये जो भारतमाला प्रोजेक्ट है, इस भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट गुणवत्ता वाली सड़कों के निर्माण हेतु इस भारतमाला प्रोजेक्ट में देश के अंदर कोई शीर्ष राज्य है तो याद रखिएगा वो है आपके राजस्थान। राजस्थान का क्या है, याद रखिएगा प्रथम स्थान। और दूसरी विशेष बात कि इसी भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत राजस्थान से कुल कितने एक्सप्रेसवे, तो याद रखिएगा छह एक्सप्रेसवे। ऐसे क्वेश्चन वन लाइनर बनते हैं। और तीसरी बात क्या है कि भारतमाला प्रोजेक्ट का लगभग 50% फीसदी कार्य पूर्ण हो गया है। बिल्कुल। और इसमें भी आपको यदि ऐसे पूछे कि इसी भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत राजस्थान में कितने प्रतिशत कार्य पूर्ण हो चुका है, ऐसा भी क्वेश्चन पूछे तो फिर आपको याद रखना है 91%। ये तो क्या है, ये तो कह रहा है ऑप्शन नंबर सी कि भारतमाला प्रोजेक्ट जो पूरे देश के लिए है उसका लगभग 50% कार्य पूर्ण हो गया है, लेकिन हमारे राजस्थान में जो भारतमाला प्रोजेक्ट का कार्य है वो 91% कंप्लीट हो चुका है। ये इंपॉर्टेंट बात याद रखिए, 91%, ठीक है। और डी क्या कह रहा है, डी कह रहा है कि राजस्थान में भारतमाला प्रोजेक्ट की कुल लंबाई जो है वो है 3029 किलोमीटर। आप कहेंगे नहीं सर, ऑप्शन नंबर जो डी है वो गलत है। याद रखना है कि भारत में यानी कि भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत राजस्थान में भारतमाला प्रोजेक्ट की जो कुल लंबाई है मोस्ट इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वह है आपके 2503 किलोमीटर। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा, भारतमाला प्रोजेक्ट। जैसा कि यहां पर पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि भारतमाला जो प्रोजेक्ट है वो किससे संबंधित है, तो अब आप समझ गए होंगे कि सर ये संबंधित है राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना से, ठीक है, पहली बात। अच्छा, दूसरी बात कि ये जो भारतमाला प्रोजेक्ट है इसके तहत जो सड़कों का निर्माण करवाया जा रहा है उसके अंदर देश में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है, याद रखिएगा राजस्थान। दूसरा फैक्ट, राजस्थान में भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत कुल कितने एक्सप्रेसवे, याद रखिएगा छह। और अगली बात, इसी भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत राजस्थान में लगभग कितने प्रतिशत काम हो चुका है, याद रखिएगा इक्यानवे प्रतिशत। और अगला फैक्ट कि इसी भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत राजस्थान में जो इसकी लंबाई है वो कितनी है आपके, याद रखिएगा 2503 किलोमीटर। यूनिक क्वेश्चन, स्टार लगा लीजिएगा क्वेश्चन पर, ठीक है, क्लियर। चलिए आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला है वायु शक्ति 2024 जो युद्धाभ्यास है वो कहां होगा? लीजिए, वायु शक्ति, वायु शक्ति युद्धाभ्यास 2024। अच्छा, होगा कब? तो ये होगा आपके 17 फरवरी, 17 फरवरी 2024 को भारतीय वायुसेना द्वारा, भारतीय वायुसेना द्वारा। अच्छा, ये युद्धाभ्यास कहां होगा? तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट, Pokhran field firing range, जो कि आपके कहां पर है, याद रखिएगा जैसलमेर, ठीक है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है, वायु शक्ति युद्धाभ्यास कब होगा? तो 17 फरवरी को, किसके द्वारा? भारतीय वायुसेना द्वारा। और कहां पर? तो याद रखिएगा पोखरण फील्ड फायरिंग रेंज, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है वो है आपके सामने, याद रखिएगा B is correct answer, B is correct answer, ठीक है। लीजिए अगला क्वेश्चन, अगला है आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना का नाम बदलकर किया गया है। आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना का नाम बदलकर किया गया है क्या? अन्नपूर्णा भारत मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना, मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना, या फिर आरोग्य स्वास्थ्य बीमा योजना, या फिर मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना। तो आपको याद रखना है कि ये जो आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री चिरंजीवी, आयुष्मान भी है, भारत भी है, मुख्यमंत्री है, चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना का जो नाम बदलकर है वो क्या कर दिया गया? तो याद रखिएगा इसका जो नाम है वो हो गया है आपके मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना। जैसा कि यहां हमारे राज्य सरकार द्वारा एक योजना थी जिसका नाम था इंदिरा रसोई योजना। आप में से कौन कमेंट करके बताएगा कि इस इंदिरा रसोई योजना का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अब इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, ये आप कमेंट करके बताइए। यहां पर जो ऑप्शन है वो हो जाएगा यहां डी is correct answer. इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? जब ये क्वेश्चन बन सकता है तो क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है आपको, बताइए। हाँ, अगला देखिए, अगला है प्रधानमंत्री यानी कि पीएम किसान सेंचुरेशन अभियान जो है वो राजस्थान में संचालित किया जा रहा है कब? बहुत इंपॉर्टेंट, बताइए। प्रधानमंत्री किसान सेंचुरेशन जो अभियान है ये आपके राजस्थान में संचालित किया जा रहा है कब? तो याद रखिएगा ये चल रहा है आपके 12 फरवरी से शुरू हुआ है और चलेगा आपके 21 फरवरी तक, 21 फरवरी 2024 तक याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर जो है वो होगा आपके सामने, याद रखिएगा C is correct answer, very very important. ठीक है, चलिए लीजिए अगला क्वेश्चन। अगला है राजस्थान आईटी गेम्स 2024 का आयोजन कहां किया जा रहा है? राजस्थान आईटी गेम्स, राजस्थान जो आईटी गेम्स है 2024, इसका जो आयोजन है बताइए कहां किया जा रहा है? ऑप्शन है आपके सामने जयपुर, जोधपुर, कोटा या फिर उदयपुर। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बताइए। राजस्थान आईटी गेम्स 2024। अच्छा, इसका जो आयोजन है वो आपके कब से लेकर कब तक? तो याद रखिएगा आयोजन कब, तो फिर ये हो जाएगा आपके 12 से लेकर 16 फरवरी 2024। और आयोजन कहां पर, तो फिर याद रखिएगा आप कि इसका आयोजन जो है वो किया जा रहा है कहां पर, याद रखिएगा जयपुर में। ठीक है, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट बात।
ठीक है, जयपुर में पूछेंगे तो याद रखिएगा भवानी निकेतन जो ग्राउंड है ना वहां पर, और इसका उद्घाटन जो है जयपुर में कहां पर, तो याद रखिएगा भवानी निकेतन ग्राउंड। और इसका जो आयोजन का उद्घाटन है वो किसने किया है, तो याद रखिएगा उद्घाटनकर्ता जो है वो है आपके राज्यवर्धन सिंह राठौड़। राज्यवर्धन सिंह राठौड़। बता सकते हैं ये वर्तमान के अंदर कहां से विधायक हैं? राज्यवर्धन सिंह राठौड़ वर्तमान के अंदर कहां से विधायक हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपके सामने, याद रखिएगा ए इज करेक्ट आंसर. ठीक है, ए इज करेक्ट आंसर और ऑप्शन नंबर है जयपुर। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के करंट विशेष से संबंधित क्वेश्चन, जिसके अंदर most important Rajasthan IT games याद रखिएगा। इसके अलावा पीएम जो किसान सेंचुरेशन अभियान है वो राजस्थान में कब से लेकर कब तक चलेगा। आयुष्मान भारत मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना का नाम बदलकर क्या कर दिया गया। और इसके अलावा वायु शक्ति जो युद्धाभ्यास है ये आपके कहां, और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज का भारतमाला प्रोजेक्ट। ठीक है, आप में से कोई ये भी बता सकता है कमेंट करके कि ये जो भारतमाला प्रोजेक्ट है इसकी शुरुआत कब हुई थी। चलो ये फैक्ट आप बता देना, बाकी आपको सब बता दिया था कि भारतमाला प्रोजेक्ट क्या है, इसके तहत राजस्थान की देश में क्या कौन सा स्थान है, कितना निर्माण है, क्या है कुल लंबाई। ठीक है, चलिए तो ये फिलहाल आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले सेशन में जहां पर चर्चा हम और बहुत अच्छे क्वेश्चनों के बारे में करने वाले हैं। ठीक है, वैकेंसियों का दौर शुरू हो चुका है, जैसा कि आपने रात को देखा होगा कल शाम को, यानी कि विभिन्न प्रकार की जो वैकेंसी है उनकी विज्ञप्ति जारी कर दी गई है। तो बस आप अपनी तैयारी में लग जाइए। चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।